Hello friends welcome to the video lecture series of differential equations इस video lecture में मैं आपको बताऊँगा how to calculate degree and order of any differential equation सबसे पहले हम order के concept को समझेगे then हम degree की तरफ बढ़ेंगे friends order को समझेना बहुत आसान है मेरे पास जो भी differential equation दिया गया है उसमें जो derivative लिया है मैंने वो highest time कितनी पार लिया है वही होगा order तो अगर मैं इसे technically define करूँ तो कुछ इस तरह हम इसे define कर सकते है the order of a differential equation is the order of the highest derivative appearing in it तो यहाँ पर मैं आपको example show करता हूँ तो आपको समझ जाएगा देखिए जो अपने पास यहाँ पर पहला example है उसमें आप देखिए derivative highest time कितनी बाली गई है तो यहाँ पर देखेंगे 3 times derivative लिया गया है तो इसलिए इस equation का order होगा 3 ठीक है similarly friends इस equation को देखिए अब आपको root भी यहाँ पर नहीं देखना है order calculate करते समय है सिर्फ देखिए derivative कितनी बाल मैक्सिमम दिया गया है ठीक है तो आप देखेंगे करते हैं बहुत यासान है डिगरी का concept थोड़ा सा concept जो है तो डिगरी जो होता है friends उसे calculate करने के लिए थोड़ा सा दिमाग लगता है और कुछ concept आपको पता होने चाहिए तो देखिएगा तो डिगरी को define कुछ इस तरह कर सकते हैं कि the degree of a differential equation is the exponent of the highest order derivative यानि कि अभी हमने देखा कि जो highest time derivative लिया गया है ना उसका जो power होगा वो power ही कहना हैगा degree पर कुछ condition है condition यह है कि वो जो power है वो हमेशा positive integer होना चाहिए तो देखिएगा सबसे पहला condition degree of a differential equation is defined if it is a polynomial equation in its derivatives इसे मैं आपको समझाता हूँ देखिए पहले तो आप यह समझी polynomial किसे कहते हैं अगर मैं आप इसे बोलू polynomial in x तो जैसे कि example x square minus x plus 2 तो यह क्या है polynomial in x बट अगर मैं आपको यह equation दो देखिए sin x plus x square तो आप इसे polynomial कहेंगे नहीं कहेंगे न क्योंकि यहापे sin x का time आ गया तो polynomial in x का क्या मतलब होता है x किसी powers होने चाहिए x किसी function के अंदर नहीं होना चाहिए sin e raise to x ऐसा कुछ नहीं होना चाहिए ठीक है अब polynomial equation in derivative का क्या मतलब होता है तो देखिए y' का क्या मतलब होता है dy by dx y double dash का मतलब क्या होता है d square by dx square ठीक है तो अगर में पास कोई ऐसा equation है जिसमें suppose y' है उसका कुछ power है से k1 then में पास y double dash है उसका power है कुछ k2 और इनके साथ कुछ coefficients भी हो सकते है उससे मुझे मतलब नहीं है but condition यह है कि यह polynomial होना चाहिए यानि y' y' यह जो भी derivatives है यह sin and cos के अंदर या किसी दूसरे function के अंदर नहीं होने चाहिए तो मुझे लग आप समझ गया कि polynomial का क्या मतलब बता है अभी कुछ time के बाद में आपको example दूँगा फिला second point देखेगा यहां पर degree when defined of a differential equation is the highest power positive integer only मतलब degree हमेशा क्या होगा positive integer fraction हो सकता नहीं है यानि degree calculate करना है तो fraction को remove करना होगा अभी कुछ दिर बाद बताऊंगा आपको देखिएगा so of the highest order derivative unit यानि जो सबसे ज़्यादा highest time derivative लिया गया है उसका positive integer power आपको देखना है so यहाँ पर आपको मैं तीन example शो कर रहा हूं जो कुछ दिर पहले शो किया था so देखिए first order जो example है इसका मुझे degree calculate करना है तो पहले यहाँ पर आप friends observe करेंगे कि यह polynomial होना चाहिए तो आप देखेंगे कि derivatives जो है वो किसी function के अंदर नहीं है तो यह polynomial है और यहाँ पर derivative सबसे highest time कितनी बाद लिया गया है 3 times तो इसका order 3 होगा और जो सबसे highest time derivative लिया गया है उसका power आपको देखना है यानि यहाँ पर यह जो d cube y by dx cube है इसका power देखिए क्या है 1 है तो यहाँ पर इसकी degree होगी 1 ओके यह degree and order का concept आपको अच्छे साना चाहिए क्योंकि chapter का नाम ही है differential equation of first order and first degree ठीक तो अब यहाँ पर दोड़ा नजर मारते हैं देखिए अब यहाँ पर आप देखेंगे सबसे highest derivative क्या लिया गया है तीन बार लिया गया है ठीक है तो आपको आप बोलेंगे यहाँ पर इसका power 1 है इसका degree 2 sorry 1 होगा ऐसा नहीं है पहले बार आपको equation से fractions निकालने होगे यहाँ पर आपको दिख रहा है रूट दिख रहा है ना इसको पहले हटाना होगा तो दोनों तरफ हम square करेंगे तो क्या मिलेगा 1 प्लस d square y by dx square equals to d cube y by dx cube का whole square याद रखिएगा root beat सब यह निकलना चाहिए equation से root नहीं होना चाहिए तो friends यहाँ पर आप जो power है यह कहलाएगा degree अब third equation को देखिए third equation में अगर आप देखेंगे कि मेरा जो derivative है वो sine के अंदर है मेरा derivative क्या है sine के अंदर अच्छा इची और बता दूँ अगर मेरा derivative है किसी sine, cos या e के power में लॉक के अंदर है तो उसका degree exist नहीं करता मुझे लगे आपको क्लियर हो गया कि degree का concept क्या है and order का concept क्या होता है friends आने वाली वीडियोस में मैं आपको बताऊंगा कि differential equation solve कैसे करते हैं differential equation के type क्या होते हैं और भी बहुत सारी concept from इस chapter के उपर देखने वाले thank you so much